जैसा हम जानते हैं के शिक्षा के छेत्र में एक बहुत बड़ी ये क्रांती, सुचना की क्रांती इसकी शुरुवात हो रही है वैसे तो कोई सामन्य काम जब होता उसको कहते हैं ये एक काम है, कार्य है लेकिन जब कोई विशेश काम होता है, उसको संग्या दे जाती एक विशेश क्रिती है विशेश प्रकार का कारे हैं और मैं इस आज के सिस्टम को जो आज शुरू करने जा रहे हैं ये कार्या और कृती में नहीं आता है, बलके मैं कहूंगा इस योग की एक क्रांती है, ये क्रांती है, रेवलिशन है, कुरोना के समय अनुभम आए, विद्यार्थियों के सबसे बड़ी समस्या, अगर कुविट का प्रभाव सबसे ज़्यादा तो पढ़ा हेल्थ पर, स्वा स्कूलने में भी बाकी गत्वी दिया तो जल्दी खुल गई, स्कूल तो सबसे आखर में खुले, और जब सबसे आखर में खुले, तो ये जो प्रभावित शिक्षा हुई, उसके लिए नएने तरीके निकाले गए, क्या, स्कूल का काम घर में पढ़ो, यानि घर के अंदर ही, वही से अपनी शिक्षा और मोबाइल से शिक्षा देंगे, ओनलाइन शिक्षा देंगे, ये एक सिस्टम, ये उसमें से आगे बढ़ करके आया, उसमें से विचार बना, कि हम टेबलेट को उप्योग करके, और जैसे मैंने पहले बताया, कि ई-बोक्स के माद्दम से, य स्कूल का जो क्लास रूम होता था, वो कमरे के रूम में होता था, आज हमारे हाथ में ये टेबलेट आ गया, ये हमारा क्लास रूम बन गया, इसमें बच्चे जाके पढ़ेंगे, और मैं फिर आपको सुभागे की बात बताता हूँ आपके लिए, आज ही यूग ऐसा है, ज बच्चों को, मैं आगे की यो कल्ब ना करता हूँ कि इतना बड़ा एक अवसर मिलेगा, कि प्राइवेट स्कूलों से भी आगे बढ़ जाएंगे, आज प्राइवेट स्कूलों से आगे बढ़ने की ख्षमता हमारे अंदर है, और ये जो टेबलेट का आज सारा विशे किय गया है, ये जैसे बताया के हम हरियाना के इस सिस्टम में बहुत आगे बढ़ गए हैं, अब ये देश के किसी और प्रदेश में इतना बड़ा भियान कहीं नहीं लिया गया, जितना एक साथ पांच लाख किसी एक स्टेट में और टेबलेट्स दिये गए हों, दियें कुछ किसी प्रदेशों ने किसी ने प्रयोक के रूप में थोड़े स्कूलों में दियें लाख दियें, दो लाख दियें, और हमने पांच लाख के वस्था किया है, अगले वर्ष इसको और बढ़ा देंगे, जैसा आविशाया के क्या चारों कक्षाओं को देंगे, तो हमने कि अगले वर्ष चार कक्षान देंगे नोवी, दसवी, ग्यारवी बारवी इस बार तो दसवी, ग्यारवी बारवी है एक और जोड़ेंगे